नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही चैनल पे। और एक बार फिर से ALOK INDUSTRIES और टेक्सटाइल इंडस्ट्री दोनों को इंक्लूड करूँगा। बजट पे कुछ अनाउंसमेंट की गई है और ALOK INDUSTRIES पे आपने इसके शेयर प्राइस पे आपने तेज़ी भी नहीं देखा होगा, तो तेज़ी भी नहीं देखा होगा। पिछले दो तीन दिनों से मैं स्टॉक मार्केट से बहुत दूर था, मैं अपने चैनल से बहुत दूर था, थोड़ी सी आ, अपने पर्सनल रीजंस के वजह से मैंने अपने चैनल पे एक भी वीडियो अपलोड नहीं किया। बट बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं जिन्होंने इसे बहुत लंबे समय से ट्रैक करने की कोशिश की है और बजट से पहले इस इस स्टॉक के लेकर बहुत सारे वीडियोस भी बने, तो बहुत सारे एक्सपेक्टेशंस थे बाज़ार पे और बहुत सारे व्यूअर्स को, जो एग्रेसिव व्यूअर्स हैं जो ALOK INDUSTRIES पे इन्वेस्ट करके बैठे हुए हैं, उन लोगों के स्पेशली आज बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा चोट पहुंची होगी, because ALOK INDUSTRIES कहे कहे जा रहे थे कि अपर सर्किट लगेगा और इसी के रिगार्डिंग मैं आपसे कुछ बातें करने वाला हूँ। देखिए, इस वीडियो पे आपको बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूँ और आपको अभी उन चीज़ों का रिसेंटली इम्पैक्ट इस शेयर पे होता नहीं दिखेगा, बट आने वाले कुछ सालों में आप अगर इन्वेस्टमेंट के पर्पस पे इस स्टॉक को देख रहे हैं तभी आप इस स्टॉक पे बनिएगा, अदरवाइज़ इस स्टॉक को स्किप कर कर दीजिए और short term, positional, long term जो भी स्टॉक उठाते हैं, इसके अलावे आपके पास दूसरी बहुत सारे आ, आपके पास ऑप्शंस हैं, तो आप वहाँ पे सीमेंट से आप अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आप इस कंपनी पे क्यों लगाइएगा, क्यों इस कंपनी को चूज कीजिएगा? जिसको बिलीव है, जो समझती है बात, समझते हैं बातों को, वही इस स्टॉक पे बनिएगा। देखिए, सबसे पहली चीज़, ALOK INDUSTRIES ने आज अपर सर्किट नहीं लगाया, ठीक है, अपर सर्किट लगा भी नहीं और आगे आने वाले टाइम में भी हो सकता है आपको कुछ दिनों तक इसमें अपर सर्किट देखने को ना मिले। आप ये एक्सपेक्टेशंस अगर रख रहे हैं कि ALOK INDUSTRIES हमें छः महीने पे पैसे बना के दे देगा, तो आप बहुत बड़ी गलती कल कर रहे हैं। आपको मैंने स्टार्टिंग से कहा, सिक्सटी रुपीज़ तक की जर्नी जो हुई वो तो न्यूज़ के बेस पे थी, वो तेज़ी सस्टेनेबल तेज़ी नहीं थी। आपको इस चीज़ को समझना चाहिए। अगर कोई काम करता है, उस काम का उसका रिजल्ट निकल के आता है तो ही वो सस्टेन करेगा, अदरवाइज़ सस्टेन नहीं कर सकता। ये आपको भी पता है, अच्छी तरीके से पता है। तो ALOK INDUSTRIES उस समय ना कोई फंक्शन में थी, ना उनका उसका ऑपरेशंस कुछ हो रहा था, सिर्फ और सिर्फ न्यूज़ के बेस पे स्टॉक चल रहा था। सिक्सटी रुपीज़ तक गया है, जाने दीजिए। आपने उस कॉस्ट पे अगर ख़रीद के रखा है तो डेफिनेटली आपको एक इस वीडियो के बाद में एक, एक सोचना चाहिए इसके बारे में कि आपको यहाँ से करना क्या। देखिए, सबसे पहली चीज़, ALOK INDUSTRIES पूरी इंटीग्रेटेड टेक्सटाइल कंपनी है जिसे रिलायंस इंडस्ट्री ने खरीदा। अभी बजट पे क्या हुआ, इस बजट के चीज़ को समझिएगा। देखिए आज की अनाउंसमेंट हो चुकी है, आपने देखा होगा आज जो अनाउंसमेंट हुई उस अनाउंसमेंट में क्लियरली इस चीज़ को मेंशन किया गया है कि यहाँ पे मेगा टेक्सटाइल पार्क बनाया जाएगा इंडिया पे, और ये आने वाले दो साल का प्रोजेक्ट है। ठीक है, आने वाले तीन साल का प्रोजेक्ट है। सॉरी मैं अगर गलती कर कर रहा हूँ तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे बजट के तीन चीज़ों को दिखाया जा रहा है, बट टेक्सटाइल के लिए जो अनाउंसमेंट की गई है उस अनाउंसमेंट में सात ऐसे पार्क खोले जाएंगे। यहाँ पे देख लीजिए सेवन मेगा पार्क की बात की गई है। आने वाले तीन साल के टाइम फ्रेम पे देख लीजिए seven mega park textile park will be launched three years as the part of the scheme the mega textile park, और ये P L I P L I scheme के तहत कंप्लीट की जाएगी। ये एक्चुअली में है क्या, टेक्सटाइल पार्क है क्या? तो देखिए अगर आप आ, किसी भी कंट्रीज़ पे पहुंचना चाहते हैं अपने एक सेक्टर को लेके, तो आपके पास ट्रांसपोर्टेशन बहुत तगड़ा होना चाहिए, जिससे कि आपको माल पहुंचाने में, माल ले जाने में कंपनीज़ को दिक्कत ना हो पाए, तो आपकी एक्सपोर्ट बढ़ेगी। और जब किसी कंट्री का एक्सपोर्ट बढ़ता है तभी आ, उस सेक्टर पे ग्रोथ आती है, बिकॉज़ आप अपने घर पे तो बेच ही रहे हैं, अगर आपका माल बाहर पे भी बिके तो आप सोचिए कि आपके माल की क्या सेल्स हो सकती है। क्योंकि आ, हमारा जो डोमेस्टिक मार्केट वो तो एक है, बट ग्लोबल मार्केट सिर्फ एक नहीं है, बहुत बड़ा है। तो इसी चीज़ को ग्लोबली इस चीज़ को ट्रैक करने के लिए ये सात मेगा पार्क बनाए जाएंगे। तीन साल का टाइम लिया गया है, तो आपको तीन साल तो टाइम देना होगा इस सेक्टर पे अगर आप घुस रहे हैं और आपने अगर इस कंपनी को चूज किया है तो डेफिनेटली आपको टाइम देना होगा। आने वाले तीन से चार साल तक आपको इस सेक्टर पे इन्वेस्टमेंट बन करके बैठे रहना होगा। और इस टेक्सटाइल इंडस्ट्री में और भी बहुत बड़े-बड़े प्लेयर्स हैं, रेमंड है आपका, और भी जो दो चार कंपनीज़ अच्छे-अच्छे हैं, अरविंद लिमिटेड है और रेमंड्स हैं, आप वहाँ पे जा सकते हैं। तो बड़ी कंपनियाँ भी हैं इस सेगमेंट पे, तो और भी बहुत सारे कंपनीज़ हैं, बट ALOK INDUSTRIES के साथ क्यों जाएंगे? अभी रिसेंटली जो स्टॉक ने रिजल्ट पेश किया ना, मेरी मानिए तो मैं तो इस काउंटर को बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला हूँ। बाकी आपकी मर्जी होगी, मैं आपको इन्वेस्टेड भी रहने के लिए नहीं कह रहा हूँ, मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कर रहा हूँ। अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर सकते हैं, और मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के साथ आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू मैच करके आगे चल सकते हैं। जो रिजल्ट इन्होंने पेश किए है ना, अगर तीन क्वार्टर और दो क्वार्टर इसके बाद अगर इसी तरह का प्रोग्रेस रहा ना, ALOK INDUSTRIES इस प्राइस पे नहीं दिखेगा, इस चीज़ की बहुत बहुत ज़्यादा चांसेस है। और मैं वीडियो के माध्यम से आ, मैं कुछ आपको ज़्यादा नहीं कहूँगा। आने वाला टाइम या तो मेरे चैनल पे जो मैं अपडेट कर रहा हूँ वो गलत साबित होगा और या तो आप सही होंगे या फिर मैं सही होऊँगा। लेकिन मैं मुझे जैसा लगता है कि ALOK INDUSTRIES इस प्राइस को नहीं दिखेगा अगर ये दो क्वार्टर्स और अच्छे तरीके से रिजल्ट पेश करती है। ये पूरी इंडस्ट्री बूस्ट करने के लिए जो मेगा पार्क बनाया गया है, इससे पूरा इंडस्ट्री को आपको इस पर तेज़ी देखने को मिलेगा। स्पेशली ALOK INDUSTRIES को नहीं देखने को मिलेगा। तो आप ये ना सोचिएगा कि मैं ALOK INDUSTRIES को आपके पास प्रेफर कर रहा हूँ। आप इस सेक्टर की किसी भी कंपनी पे पैसे लगा सकते हैं। ALOK INDUSTRIES पिछले क्वार्टर से इस क्वार्टर जो रिजल्ट पेश की है ना, काफ़ी अच्छी। मैनेजमेंट न्यू न्यू आई, पूरी इंटीग्रेटेड कंपनी है, एक से एक मशीनरीज हैं एकदम लेटेस्ट वाली। तो आगे आने वाले टाइम में हो सकता एक अच्छा इन्वेस्टमेंट का आ, आपके पास विकल्प है। लेकिन अपना सारा पैसा इसी कंपनी पे ना लगाइएगा, ये मेरी रिक्वेस्ट होगी आपसे। मैं भी ऐसा करता हूँ, स्टॉक मार्केट पे जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो भी ऐसा करते हैं, अपने पैसे को डिवाइड करके पैसे लगाते हैं। ALOK INDUSTRIES के लिए आने वाला टाइम बहुत अच्छा होगा। आप शॉर्ट टर्म टाइम फ्रेम पे अगर आपने स्टॉक पे ख़रीदारी की है और आपको थोड़ा मोड़ा लॉस भी हो रहा तो प्लीज़ काउंटर से बाहर निकलने की कोशिश कीजिएगा अगर आपका कॉस्ट आ जाए तो। और अगर आप एक लंबे समय के इन्वेस्टर हैं तो डेफिनेटली आपको इसको टाइम देना चाहिए। मैं इसको बहुत टाइम देने वाला हूँ, आने वाला हाँ, एक दो साल तक तो इस स्टॉक को ज़रूर टाइम दूंगा। देखिएगा एक दिन ये स्टॉक आपको बहुत ही खुश करेगा, ऐसा मुझे लगता है। मैं गलत भी हो सकता हूँ, बाकी मर्ज़ी आपकी होगी, आप जो भी करना चाहते हैं कीजिए। इन्फॉर्मेशन जुड़ी हुई है सभी स्टॉक्स की, इस स्टॉक्स की भी जो भी खबरें आएंगी, अभी कोई खबर ऐसी आई नहीं है जो मैं आपके साथ शेयर करूं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, अदरवाइज़ डिसलाइक कर दीजिए वीडियो को। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर नए व्यूअर्स देख रहे हैं तो। हमारी कवरेज ALOK INDUSTRIES पे बहुत पहले से तीन रुपये से है, ठीक है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.